नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा dictation Rajasthan patrika संपादकीय गति अस्सी शब्द प्रति मिनट, पाकिस्तान का सफ़ेद झूठ और एफ टी एफ गति अस्सी शब्द प्रति minute. Be ready, three two one start. Start. संयुक्त राष्ट्र से घोषित सूची में शामिल आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई करने में नाकाम रहने के कारण financial action task force FTF की ग्रे लिस्ट से बाहर आने में पाकिस्तान एक बार फिर सफल नहीं हो सका। जर्मनी की अध्यक्षता में पाँच दिन चली बैठक के बाद एफटीएफ ने पाकिस्तान के प्रयास नाकाफ़ी बताए। अभी उसे सूची से बाहर आने के लिए काफ़ी कुछ करना होगा। पैरा भारत ने अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर पाकिस्तान की कारगुजारियों को लगातार उजागर करके ग्रे लिस्ट से बाहर आने के प्रयासों पर पानी फेर दिया है। एफटीएफ ने महसूस किया कि बार बार की चेतावनियों के बावजूद आतंकियों के खिलाफ पाकिस्तान ने अपेक्षित कार्रवाई नहीं की। पाकिस्तान ने लश्कर तैयबा और जमात उद दावा के खिलाफ जांच करने और मुकदमा चलाने का दिखावा जरूर किया, पर ठोस कार्रवाई नहीं हो सकी। लश्कर के संस्थापक हाफिज सईद जैसे कुछ नेताओं को अदालत ने आतंकी फंडिंग में दोषी माना और सजा सुनाई, पर दूसरे कई आतंकी संगठनों के खिलाफ कुछ खास कार्रवाई नहीं हुई। जैश ए मोहम्मद और उसके सरगना मसूद अजहर के खिलाफ कुछ नहीं हुआ, जबकि इसके आतंकी हमलों में शामिल होने के सबूत सामने आए थे। एफटीएफ को ऐसी सूचना है कि अफगानिस्तान से अमरीकी सेनाओं की वापसी के बीच तालिबान ने पाकिस्तान की ज़मीन का इस्तेमाल करते हुए धन जुटाया। पैरा हालांकि पाकिस्तान को एफटीएफ की ब्लैक लिस्ट में शामिल करवाने के भारत के प्रयासों को भी सफलता नहीं मिल रही है। हर बार आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई में आगे बढ़ने का दिखावा करने में पाकिस्तान सफल हो जाता है। इस बार भी ऐसा ही हुआ है। एफटीएफ ने पाकिस्तान को 2018 से ही ग्रे लिस्ट में डाल रखा है। इसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धन हासिल करने में उसे समस्या जरूर हो रही है, पर पूरी तरह रोक नहीं लग सकी है। पैरा यह जग जाहिर है कि अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों से हासिल धन का इस्तेमाल पाकिस्तान चोरी छिपे आतंकी संगठनों को मदद देने में करता रहा है। ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान सहित 19 देश हैं। इनमें कई देश टैक्स चोरों का स्वर्ग समझते हैं। कई ने आतंकियों को फंडिंग का रास्ता बना रखा है। पाकिस्तान को 2012 से 2015 के बीच भी ग्रे लिस्ट में रखा गया था। बाद में वह ऐसा दिखाने में सफल हो गया कि उसने मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी हरकतों को रोकने का उपाय कर लिया है। इस बार भी पाकिस्तान सरकार की यही कोशिश है कि उसके सफ़ेद झूठ को अंतर्राष्ट्रीय समुदाय सच मान ले। एफटीएफ को दिखावे और हकीकत में अंतर समझना होगा। पूर्णविराम।